मन्रेगा घोटाले मामले में निलंबित आईयस अधिकारी पूजा सिंगल जमानत की अर्जी की आज सुनवाई होगी राजधानी की बिर्सा मुंडा केंदरी कारा ग्रह में बंद सिंगल के जमानत की अर्जी की सुनवाई एडी की विसेश निया धीज की आदालत में होगी है उनको मनी लॉडरिंग और मन्रेगा घोटाले के आरोप के तहट 11 मई को गरफतार किया गया था आपको बता दे कि मामले में पूस्ताच के लिए एडी ने अब तक उन्हें तीन बार रिमांट पर भी लिया है हाला कि CBI ने अभी तक सिंगल के खिलाफ चार सीट नहीं दाखिल की है उसके बाद 25 मई को पूजा को जेल बेज दिया गया था इस दोरान 8 जून और 22 जून को उनकी हिरासत अवधी बढ़ाए गई उनके मामले के अगली सुनवाही 5 जुलाई को तै है लेकिन उसके पहले ही पूजा सिंगल ने जमानत की याजिका दाखिल की है आपको बता दे कि ईडी ने उनके पती के करीबी और सीए सुमन कुमार के घर से 19 करोड रुपे से अधिक कैस वरामत किया था विरो रिपोर्ट आई पी अन